हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good afternoon. Special guruji GM में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल में नए नए व्यूअर्स हैं तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। फ्रेंड्स, आइए मैं आप लोगों को पर्यावरण के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताने जा रही हूँ जो कि UP TET, CTET, super TET के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, टाइफाइड नाम का ज्वर फैलता है क एलर्जी के कारण, ख कवक फंगस के कारण, ग जीवाणु के विषाणु के कारण, घ जीवाणुओं के कारण। फ्रेंड्स, ये ऑप्शन नंबर घ करेक्ट है, जीवाणुओं के कारण टाइफाइड नाम का ज्वर फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में निम्नांकित खनिजों में से कौन सा खनिज सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? क हीरा, ख सोना, ग ब्रोमाइट, घ अभ्रक। फ्रेंड्स, इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर घ है, अभ्रक जो है भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताड़, फोनिक्स, रोजीफेरा, सुपारी, नारियल इत्यादि के वृक्ष मुख्य रूप से निम्नांकित में से किस प्रकार के वन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? क मरुस्थलीय वन क्षेत्रों में, ख उष्ण उष्णार्ध सदाबहार वन क्षेत्रों में, ग ज्वारीय वन क्षेत्रों में, घ मैंग्रोव वन क्षेत्रों में। फ्रेंड्स, इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है, ज्वारीय वन क्षेत्रों में जो है ये वन पाए जाते हैं। ताड़, फोनिक्स, रोजीफेरा, सुपारी, नारियल का वृक्ष मुख्यतः रूप से ज्वारीय वन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी का नाम है क पद्मा मेघना, ख जमुना पद्मा, ग जमुना मेघना, घ लोहित दिहांग। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ख है, जमुना पद्मा जो है बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभ्रक का यह विशेष गुण है कि यह ताप और विद्युत का क प्रतिरोधक है, ख सुचालक है, ग कुचालक है, घ संग्रहक है। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है, कुचालक है। अभ्रक का यह विशेष गुण है कि यह ताप और विद्युत का क्या होता है? कुचालक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में तेंदू के पत्ते के उत्पादन में अग्रणी राज्य है क मध्य प्रदेश, ख उत्तर प्रदेश, ग छत्तीसगढ़, घ तेलंगाना। फ्रेंड्स, इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क है मध्य प्रदेश। भारत में तेंदू के पत्ते के उत्पादन में अग्रणी राज्य मध्य प्रदेश है, यानी एमपी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित ज्वालामुखियों में से कौन सा एक शांत ज्वालामुखी है? क दक्षिणी अमेरिका का चिम्बराजो, ख इटली का एटना ज्वालामुखी, ग लिपारी का स्ट्राम्बोली, घ उपरोक्त में से कोई नहीं। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन क है दक्षिणी अमेरिका का चिम्बराजो जो है शांत ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित रोगों में से कौन सा एक प्रोटोजोआ द्वारा जनित रोग नहीं है? क मलेरिया, ख अमीनिया पेचिस, ग काला ज्वर, घ टाइफाइड। फ्रेंड्स, इसका correct option option number D है। ये टाइफाइड जो है, ये टाइफाइड आपका जो है प्रोटोजोआ द्वारा प्रोटोजोआ द्वारा जो है जनित रोग नहीं है। और बाकी मलेरिया, अमीनिया, पेचिस, काला ज्वर जो है प्रोटोजोआ जोआ द्वारा जनित रोग है। ये टाइफाइड जो मैं अभी आप लोगों को बताई हूँ, ये जीवाणुओं के कारण होता है। किसके कारण होता है? ये जीवाणुओं के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दही के जमने में अग्रांकित में से किस जीवाणु की महत्वपूर्ण भूमिका होती है? क इकोलाई की, ख लैक्टोबेसिलस की, ग मिल्केटी की, घ एम्परर की। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ख है, लैक्टोबेसिलस की है। ये दही के जमने में ये जीवाणु की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, लैक्टोबेसिलस जीवाणु की। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मानसून प्रकार की जलवायु के लिए निम्नांकित घटकों में से कौन सा या कौन से घटक उत्तरदायी कहे जाएंगे?
फर्स्ट अवस्थिति, सेकंड उसमें विपर्यास, थर्ड उपरितन वायु संचरण, ग चौथा है हिमालय पर्वत श्रृंखला। ये देखिए नीचे कूट दिया है, इसमें से सही चारों में से कौन सा सही है? क केवल एक और चार, ख एक दो तीन और चार, ग केवल दो तीन और चार, घ एक दो और तीन। फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन ख है एक दो और दो तीन और चार, ये चारों ऑप्शन सही हैं। अवस्थिति, उसमें विपर्यास, ऊपरी तन वायु संचरण, हिमालय पर्वत श्रृंखला, ये भारत में मानसून प्रकार की जलवायु के लिए ये उत्तरघाई उत्तरदायी घटक कहलाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित ज्वालामुखी में से कौन सा शांत ज्वालामुखी नहीं है? क अफ्रीका का किलिमंजारो, ख दक्षिणी अमेरिका का चिम्बरा चिम्बराजो, ग ईरान का कोह सुल्तान, घ एटना का स्ट्राम्बोली। फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर घ है, एटना का स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी शांत ज्वालामुखी नहीं है। बाकी ये अफ्रीका का किलिमंजारो, दक्षिणी अमेरिका का चिम्बराजो, ईरान का कोह सुल्तान, ये शांत ज्वालामुखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौने पौधों के निम्नांकित में से किसके अनुप्रयोग से लंबा किया जा सकता है? क ऑक्सीन के अनुप्रयोग से, ख जिबरेलिन्स के अनुप्रयोग से, ग डार्मिन के अनुप्रयोग से, घ साइटोकिनिन के अनुप्रयोग से। फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क है, ऑक्सीन के अनुप्रयोग से जो है बौने पौधे को क्या किया जा सकता है? लंबा किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य में उष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? रासायनिक अभिक्रिया द्वारा, न्यूक्लियर अभिक्रिया द्वारा, ग आयनी अभिक्रिया द्वारा, घ जैविक अभिक्रिया द्वारा। फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ख है, न्यूक्लियर अभिक्रिया द्वारा जो है सूर्य में उष्मा और प्रकाश उत्पन्न होते हैं, ये न्यूक्लियर अभिक्रिया द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से पृथ्वी का वह यमज यानी जुड़वा नक्षत्र कौन सा है जो आप आमाप घनत्व और द्रव्यमान में पृथ्वी से साम साम्यता रखता है? क बुध, ख शुक्र, मंगल, घ बृहस्पति। फ्रेंड्स राइट ऑप्शन ख है, शुक्र जो है ये घनत्व और द्रव्यमान में पृथ्वी से साम्यता रखता है शुक्र ग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है? क बुध ग्रह, ख बृहस्पति ग्रह, ग शुक्र ग्रह, घ मंगल ग्रह। फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है, शुक्र ग्रह जो है सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कहलाता है, या कहलाता नहीं फ्रेंड्स है, सॉरी। ये देखिए इसका व्याख्या है, शुक्र सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है और इसका तापमान प्लस चार सौ पचहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड बताया जाता है। सौरमंडल के पृथ्वी के सबसे चमकीले और सबसे नज़दीक इस ग्रह को साँझ का तारा और भोर का तारा यानी इवनिंग स्टार, मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं, क्योंकि यह शाम को पश्चिम दिशा के और सुबह पूर्व दिशा की ओर आकाश में दिखाई देता है। ज्ञातव्य है कि पृथ्वी से सबसे अधिक दूरी पर प्लूटो यानी कुबेर ग्रह माना जाता था, लेकिन 24 अगस्त 2009 को कुबेर को ग्रह की श्रेणी से हटाकर क्षुद्र ग्रहों की श्रेणी में रखा रख दिया गया है। अतः अब वरुण यानी नेपच्यून को पृथ्वी से सर्वाधिक दूरस्थ ग्रह का दर्जा प्राप्त हो गया है। शुक्र ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रबड़ के उत्पादन के लिए आदर्श तापमान कहा जाता है? क 20 सेंटीग्रेड, ख 25 सेंटीग्रेड, ग 30 सेंटीग्रेड, घ 35 सेंटीग्रेड। फ्रेंड्स इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर घ है, 35 सेंटीग्रेड जो है रबड़ के उत्पादन के लिए आदर्श तापमान कहा जाता है। ये देखिए व्याख्या इसका है, रबड़ उत्पा उष्ण एवं आर्द्र जलवायु की फसल कही जाती है। इस फसल के लिए 200 से 400 सेंटीमीटर वर्षा एवं 35 सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता रहती है।
वस्तुतः वर्ष भर की अर्ध जलवायु इस फसल के लिए उत्तम मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा अधात्विक खनिज है? क बॉक्साइट, ख मैग्नेटाइट, ग साइलोमेलिन, घ जिप्सम। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर घ है, जिप्सम जो है ये अधात्विक खनिज है। इसका व्याख्या देखिए, जिप्सम एक अधात्विक खनिज है। ज्ञातव्य है कि भारत में इसका सर्वाधिक उत्पादन नब्बे प्रतिशत राजस्थान में होता है जिप्सम का। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मोर सांप को खाता है और पादपों पर पनप रहे कीटों का भी भक्षण करता है। मोर का स्थान होगा क प्राथमिक अपघटक, ख खाद्य स्तूप के शीर्ष पर, ग प्राथमिक उपभोक्ता, घ खाद्य स्तूप में सबसे नीचे। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है, ख है, खाद्य स्तूप के शीर्ष पर जो है मोर सांप को खाता है और पादपों पर पनप रहे कीटों का भी मोर का स्थान ये खाद्य स्तूप के सबसे शीर्ष पर होगा। इसका विस्तार देखिए, खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत मुख्यतया तीन स्तर होते हैं, प्राथमिक स्तर, द्वितीयक स्तर, तृतीयक स्तर। चूंकि मोर एक सर्वभक्षी मांसाहारी प्राणी है, इसलिए यह खाद्य श्रृंखला के शीर्षस्थ स्थान पर रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वसन मूल निम्नांकित में से किस प्रकार की वनस्पतियों में मिलते हैं? क मैंग्रोव वनस्पतियों में, ख लाइकेन में, ग शैवालों में, घ लोरेंथम में। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क है, मैंग्रोव वनस्पतियों में जो है श्वसन मूल वनस्पति में मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीटभक्षी पौधे उन स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ की मृदा में फास्फोरस की कमी, चूर्ण की कमी, चूना की कमी, नाइट्रोजन की कमी, पोटास की कमी होती है। फ्रेंड्स, इसमें राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है, नाइट्रोजन की कमी होती है। कीटभक्षी पौधे उन स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ की मृदा में nitrogen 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 sorry friends nitrogen की कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह सांप जो अंडे नहीं बच्चे देता है, क विपेरा रसेली, ख अजगर, ग कोबरा नाग, घ करैत। फ्रेंड्स, ये इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क है, विपेरा रसेली जो है ये बच्चे देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की राजधानी के एकमात्र वन क्षेत्र का क्या नाम है? क दिल्ली ग्रीन फॉरेस्ट, ख दिल्ली रीज फॉरेस्ट, ग इंद्रप्रस्थ फॉरेस्ट, ग भारत की राजधानी के अंतर्गत कोई। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर क है, दिल्ली ग्रीन फॉरेस्ट भारत की राजधानी के एकमात्र वन क्षेत्र का नाम है green, Delhi green forest. Next question, यहाँ कुछ अवसादी शैलों के नाम दिए गए हैं, इनमें से कौन सी अवसादी शैल जैविक तत्वों से निर्मित अवसादी शैल नहीं है? ये देखिए, अवसादी शैल का नाम है पीट, कोयला, चूने का पत्थर, नमक की चट्टान, खड़िया मिट्टी। ये देखिए, निम्नांकित में से सही उत्तर चुनिए। निम्नांकित में से सही उत्तर चुनिए। क पीट और कोयला, ख कोयला और चूने का पत्थर, ग नमक की चट्टान, घ पीट और खड़िया।
फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है नमक की चट्टान। नमक की यहाँ कुछ अवसादी शैलों के नाम दिए गए हैं। इनमें से अवसादी शैल निर्मित अवसादी शैल नहीं है इसमें, बाकी ये पीट, कोयला, चूने का पत्थर, नमक की चट्टान ये अवसादी शैल नहीं है, बाकी सब अवसादी शैल हैं। पिट, कोयला, चूने का पत्थर, खड़िया ये सब अवसादी शैल हैं। इसका देखिए व्याख्या दिया हुआ है। अवसादी शैलों के निर्माण में चट्टान चूर्ण के साथ ही जब जीवावशेषों तथा वनस्पतियों का भी योगदान पाया जाता है तो ऐसी शैलों को अवसादी शैल कहा जाता है। संपूर्ण भूपृष्ठ के लगभग पचहत्तर प्रतिशत भाग पर अवसादी शैलों का ही विस्तार पाया जाता है। ज्ञातव्य है कि कोयला, चूने का पत्थर, पीट आदि जैसे तत्वों से निर्मित अवसादी शैलों के उदाहरण, जबकि सेंधा नमक, खड़िया मिट्टी, जिप्सम, सोरा आदि रासायनिक परिवर्तनों के कारण निर्मित अवसादी शैलों के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित मरुस्थलों में से कौन सा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा उष्ण मरुस्थल है? कौन सा सबसे बड़ा उष्ण मरुस्थल है? इसमें से क कालाहारी, ख अटाकामा मरुस्थल, ग सहारा मरुस्थल, घ थाट मरुस्थल। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है, सहारा मरुस्थल जो है ये विश्व का सबसे उष्ण मरुस्थल है, सहारा मरुस्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने 2022 तक मेगावाट की पवन शक्ति की क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। कितना है मेगावाट? क चालीस, ख पचास, ग साठ, घ सत्तर। कितना मेटा मेगावाट तक है पवन शक्ति? फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ग है साठ। ये साठ, भारत ने 2022 तक 60 मेगावाट की पवन शक्ति की क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य प्राप्त किया है। देखिए विस्तार इसका। यद्यपि भारत के पास सैद्धांतिक तौर पर 100 मेगावाट से अधिक की पवन शक्ति क्षमता है, लेकिन वर्ष 2022 तक 60 जी डब्ल्यू की पवन शक्ति क्षमता का लक्ष्य निर्धारित किया है। स्रोत जो है परीक्षा सोपान विशेषांक जो है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जल जल में घुली हुई निम्नांकित में से कौन सी गैस उसे क्षारीय बनाती है? क हाइड्रोजन, ग ख अमोनिया, ग कार्बन डाइऑक्साइड, घ सल्फर डाइऑक्साइड। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ख है। अमोनिया जो है जल में घुली हुई जो है गैस को क्षारीय बनाती है। देखिए, अमोनिया गैस जल के साथ अभिक्रिया करके अमोनिया हाइड्रोक्साइड NH4OH बनाती है, जो कि क्षारीय प्रकृति का संकेत प्रस्तुत करता है। अतः ख सही उत्तर है, इसमें से जो है ख अमोनिया जो है सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा द्वारा संचालित विश्व का सर्वा सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? क कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ख छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा, ग दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, घ कंसाई हवाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर ये क है, कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा द्वारा संचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा है। कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा द्वारा संचालित विश्व का सब सर्वप्रथम हवाई अड्डा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पौधों द्वारा उत्सर्जित O2 ऑक्सीजन अन्य जीवित जीवों हेतु निम्नलिखित में से किस कार्य के लिए उपयोगी होती है? क वृद्धि एवं विकास के लिए, ख पोषण के लिए, ग श्वसन के लिए, घ भोजन के ऑक्सीकरण के लिए। फ्रेंड्स, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर घ है, भोजन के ऑक्सीकरण के लिए जो है ये प्रकाश संश्लेषण के दौरान द्वारा उत्सर्जित O2 ऑक्सीजन अन्य जीवित जीवों हेतु निम्नलिखित जीवों हेतु कार्य के लिए उपयोगी होती है, ये भोजन के ऑक्सीकरण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य पक्षी है? क मोर, ख हंस, ग कोयल, घ सारस। फ्रेंड्स, इसका राज्य पक्षी पूछा है, ये घ है सारस।
Next question, Uttar Pradesh one निगम की स्थापना की गई कब? 25 अक्टूबर सन उन्नीस सौ चौहत्तर में, ख 25 अक्टूबर सन 1975 में, 25 अक्टूबर सन 1976 में, ग घ 25 अक्टूबर सन 1977 में। उत्तर प्रदेश वन निगम की स्थापना जो है क ऑप्शन क करेक्ट है, ये 25 अक्टूबर सन 1974 में की गई थी। फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है। यदि अभी तक आप मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। फ्रेंड्स, वीडियो मत छोड़िएगा, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो आपके सामने होगी। बहुत इंपॉर्टेंट है वीडियो। फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो के साथ कल फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड आफ्टरनून, टेक केयर।